गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे class 9th की मैथ्स चैप्टर टू बहुपद प्रश्नावली दो दशमलव दो। आज हम बच्चों इसको शुरू करेंगे और इस वीडियो में हम करेंगे question number one and question number two. तो बहुत सिंपल ये क्वेश्चंस हैं, इसलिए मैंने ज़्यादा क्वेश्चंस इसमें नहीं कवर किए हैं। पहले आप अगर इसका बेसिक समझ जाएंगे तो आपके लिए आगे के क्वेश्चंस भी बहुत ईजी हो जाएंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं question number one. Question number one में है बच्चों, क्वेश्चन नंबर वन में है बहुपद five x minus four x square plus three का मान ज्ञात करो जबकि x equals to zero, A part है इसका x equal to zero, b equals to b, b है इसका x equals to minus one और c है x equals to two पे आपको इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यानी कि आपको कोई बहुपद दिया है, आपको ये कोई बहुपद दिया है और आपकी, आपको इसमें x के मान दिए हैं कि आपको x के इन मानों के लिए बहुपद का मान निकालना है, ठीक है। जैसे ए पार्ट में ही आपका क्या है x equals to zero, तो पहले जब हम इसका हल लिखेंगे पहले हम क्वेश्चन को लिख लेंगे कि पी एक्स, मैंने पी एक्स ले लिया कि बहुपद है, ठीक है। P x equals to five x minus four x square plus three और इसमें जो ए पार्ट है वो क्या कह रहा है कि किस पे लो आप इसको at x equals to zero, यानी कि जहाँ जहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में क्या दिख रहा है एक्स दिख रहा है वहाँ पर आप क्या पुट कर लेंगे, एक्स की जगह में जीरो पुट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मेरे को कहाँ पे दिखा भाई, एक्स की जगह में यहाँ पे एक्स दिख रहा है सबसे पहले, तो पहले तो मैंने यहीं पे जीरो लिख लिया, पी, पी एक्स लिखा है तो पी जीरो कर लिया। अब फाइव के, फाइव के साथ क्या है एक्स है तो फाइव के साथ फाइव मल्टीप्लिकेशन में ज़ीरो आ जाएगा, माइनस फोर, फिर एक्स की जगह में ज़ीरो के पावर टू प्लस थ्री। किसी भी नंबर को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करने पर क्या प्राप्त होगा ज़ीरो, यहाँ पे भी किसी भी नंबर के साथ ज़ीरो को मल्टीप्लाई करने पे ज़ीरो, बचा प्लस का थ्री, यानी कि प्लस का थ्री आपका क्या आ जाएगा बच्चों, आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार इसका बी पार्ट है x equals to minus one, तो यानी कि पी एक्स, पहले मैंने क्वेश्चन लिख लिया कि पी एक्स इक्वल्स टू ये है at x equals to minus one, जहाँ जहाँ पर एक्स है वहाँ वहाँ पर क्या लिख लिया माइनस वन, तो पी फिर वहाँ पे लिख दिया फाइव, एक्स की जगह में क्या लिख लिया माइनस वन, फिर यहाँ पे ये लिखा माइनस का माइनस है बीच में, फिर फोर एक्स की जगह में क्या लिखा माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन। आप ये देखिए जब आप प्लस को माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास माइनस का फाइव आएगा, ये माइनस फोर तो अपनी जगह में वैसे माइनस फोर, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा माइनस वन को जब माइनस वन से आप गुणा करेंगे तो ये प्लस का वन बन जाएगा ना, तो ये प्लस का वन बन जाएगा, इसका गुणा किसके साथ हो रहा है फोर के साथ, तो फोर और उसके आगे क्या है माइनस, तो इसलिए माइनस फोर आ गया, फिर प्लस का ये थ्री आ गया, ठीक है। सिंपल कैलकुलेशन है। अब आप क्या करेंगे, पहले आप माइनस माइनस वालों को लिख लीजिए, minus four minus five minus four ये माइनस नाइन आ गया, ये प्लस का थ्री आ गया, तो यहाँ से क्या आ गई इसकी value minus three minus nine plus three, minus nine plus three. आप इसको सॉल्व करिए, नौ में से तीन गया छः, चिन्ह किसका आता है जो संख्या बड़ी होती है, तो माइनस का यहाँ पे क्या आ गया छः आ गया, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा।
ये आपका आंसर हो जाएगा। सी पार्ट इसका आप खुद से ट्राई करेंगे, बहुत सिंपल है, ट्राई योर सेल्फ में ये ये क्वेश्चन है, ठीक है। फिर इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, निम्नांकित प्रत्येक बहुपद के लिए सेम वही बिल्कुल एग्जैक्ट क्वेश्चन जो भी हमने करा वही है, बस उसमें पी एक्स के फॉर्म में है क्वेश्चन, इसमें पी वाई के फॉर्म में, उसमें एक्स की वैल्यूज निकाल रहे थे, यहाँ पे वाई की निकालेंगे, ठीक है। कहीं पे एक्स दिया है, कहीं पे वाई दिया है, ऐसे इसके पार्ट्स हैं, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि इसमें एक्स है इसमें वाई है, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको इसमें पी दिया है कि किस वैल्यू के लिए आपको निकालना है, तो आपको इसके लिए पी ज़ीरो, पी वन और पी टू के लिए आपको मान ज्ञात करने हैं, ठीक है। जैसे ए पार्ट में आपका कि आपके पास क्वेश्चन में दिया है कि P y equals to y square minus y plus one, आपको सबसे पहली वैल्यू इसके निकालनी है। पहले हमने हल में लिख दिया क्वेश्चन, बहुपद को एज इट इज़ लिख लिया जैसा हमें ये दिया है। उसके बाद आपको इसके लिए पी ज़ीरो के लिए मान निकालना है, पी ज़ीरो यानी कि जहाँ जहाँ पर आपको वाई दिख रहा है वहाँ वहाँ पर आप क्या पुट करेंगे, ज़ीरो पुट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे वाई की जगह में y square minus zero plus one, इसको सॉल्व करके वन आ गया। उसी ढंग से पी वन करेंगे, जहाँ जहाँ पर आपको वाई दिख रहा है y square minus y plus one है तो आप वहाँ पर वन पुट करिए, आपके पास ये आंसर आएगा। उसी प्रकार जहाँ पर आपके पास वाई है वहाँ पर आप टू पुट करेंगे तो टू इस टू इस वाई की जगह में टू और रखा, टू स्क्वायर का square minus two plus one, two two जो four minus two plus one, ठीक है। तो इसको सॉल्व करके फोर और वन फाइव हो गया। यहाँ पे क्या आ गया ये फोर और वन फाइव और फाइव माइनस टू क्या आ गया ये थ्री आ गया, ठीक है। बी पार्ट आप इसका ट्राई योर सेल्फ है, अपने आप ट्राई कीजिएगा। इसका सी पार्ट है फिर again P x equals to x cube है, पहले मैंने क्वेश्चन लिख लिया, फिर पी ज़ीरो की वैल्यू तो यानी कि ज़ीरो की पावर कुछ भी हो हमेशा ज़ीरो ही आएगा, फिर पी वन की यानी पी वन यानी कि वन की पावर थ्री तो वन ही आएगा, फिर पी टू यानी कि टू की पावर थ्री तो एट आएगा, ठीक है। उसी प्रकार इसमें हमारे पास डी क्वेश्चन है, P x equals to x minus one x plus one, तो पहले मैंने क्वेश्चन लिख दिया कि क्या है, फिर पहले पी ज़ीरो के लिए निकालो वैल्यू, जहाँ जहाँ पे आपको एक्स दिख रहा है वहाँ वहाँ पे आप ज़ीरो रख लीजिए, zero minus one zero plus one, तो इसको सॉल्व करके माइनस वन आएगा। फिर पी वन की वैल्यू रखी, जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे वन रखो, one minus one one plus one, तब भी ज़ीरो आएगा। अगला पी टू रखा तो two minus one two plus one, तो इसको सॉल्व करके क्या आ गया ये थ्री आ गया। तो बहुत सिंपल ये प्रश्नावली है। हम नेक्स्ट वीडियो में इसके और क्वेश्चंस लेंगे, तब तब तक आप इनको अच्छे से सीखिएगा समझिएगा। Till then take care, bye bye.